Hello guys, welcome to the Neelam tasty recipes. आज मैं आपके लिए बहुत ही tasty सा स्नैक्स लेके आई हूँ, जो इवनिंग में, मॉर्निंग में कभी भी आप खाइए, बहुत अच्छी लगती है और आटे से ही बन जाती है और बहुत ही tasty होती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। मैगी चीज़ पॉकेट बनाना बिल्कुल आसान है। तो आइए जानते हैं मैगी चीज़ पॉकेट बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए maggi, प्याज, टमाटर, कैप्सिकम, ग्रीन चिली, ऑयल, आटा, ग्रीन धनिया, सूजी, बेसन और अजवाइन, इन सब चीज़ों का यूज़ करेंगे। यहाँ दो पैकेट maggi का यूज़ किया है मैंने। गैस पे कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें टू स्पून ऑयल डाल दिया। ऑयल जब गर्म हो जाए तब इसमें ग्रीन चिली डालेंगे। उसके बाद प्याज डालेंगे। प्याज डालने के बाद कैप्सिकम को डालेंगे और इसे थोड़ा सा भून लेंगे। आँच को धीमा ही रखें, ज़्यादा तेज़ ना रखें और उसी भी करते हुए भूनते रहेंगे इसे। जब ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें टमाटर को ऐड करेंगे। थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, हाफ स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे, क्योंकि हम इसमें maggi डालेंगे तो maggi में ऑलरेडी सॉल्ट होता है, तो इसलिए हम थोड़ा सा ही सॉल्ट का यूज़ करेंगे। इनको मिलाते हुए अच्छे तरीके से भून लेंगे। अब हम इसमें मैगी मसाले का पैकेट डालेंगे। maggi के अंदर दो ऑलरेडी मसाले होते हैं, वही मसाले का पैकेट यूज़ किया है और कोई मसाला अलग से नहीं डाला है। अब इसे मिलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे और एक गिलास पानी डालेंगे, क्योंकि एक गिलास पानी में हमें maggi को भी बॉईल करना है, तो यहाँ एक गिलास पानी का यूज़ किया है मैंने। दो पैकेट maggi है तो दोनों पैकेट्स को आराम से उसमें पकने के लिए पानी चाहिए। तो अब maggi को हम इसमें तोड़ करके डाल देंगे। थोड़ा चला करके देख लेते हैं। गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे ताकि इसमें बॉईल अच्छे से आ जाए। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। दो से तीन मिनट बाद चेक कर लेते हैं। ये देखिए maggi बिल्कुल पक करके रेडी हो गई है। इसमें हम हरा धनिया डाल करके मिक्स कर लेंगे इसे और एक प्लेट में निकाल करके थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। इसे चार पाँच मिनट के लिए रख देते हैं, ठंडा हो। जब तक maggi हमारी ठंडी होती है तब तक हम आटे में थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा मंगरेल जिसे कलौंजी भी कहते हैं, थोड़ा सा सूजी, कम से कम दो स्पून सूजी इसमें डालेंगे, थोड़ा सा ऑयल, वन स्पून ऑयल और थोड़ा सा बेसन। इन सब चीज़ों को मिला करके आटे का सॉफ्ट डो हम तैयार कर लेंगे।
मिक्स करते हुए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो तैयार कर लें। ये देखिए, आटा गूँथ करके रेडी हो गया है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। बिल्कुल इतने साइज़ की हमें लेनी है लोई और इसे छोटे छोटे से पेड़े इस तरीके से करते हुए बनाने हैं। ये दो पेड़े बना लिए मैंने। अब इसे थोड़ा सा आटा लगा करके और गोल करते हुए ऐसे रख लेंगे और इन दोनों के बीच में हम थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे ताकि जब हम इसे बेलें तो ये आपस में चिपक तो जाएँगी, बट हम जब इसे पकाएँगे तो ये ऑटोमेटिक अलग हो जाएँगी। इस तरीके से ऑयल फैला दें इस पर और एक दूसरे के ऊपर ऐसे तरह लगा के दबाते हुए फिर हम इसे बेलेंगे। बिल्कुल रोटी की तरह ही इसको बेलना है और कुछ भी नहीं करना, बहुत आसान होता है इसे बनाना। इस तरीके से उलट पलट करके बेल करके पतला बेलेंगे, बिल्कुल रोटी की तरह पतला बेलेंगे, क्योंकि जब ये लेयर्स निकलेंगी तो ये और भी पतली हो जाएगी, तो इसलिए पतला बेलें। ये देखिए बिल्कुल रेडी है। अब हम एक कटोरी में थोड़ा आटा ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके एक पतला सा घोल तैयार कर लेंगे। जब हम अपने रोल्स को चिपकाएंगे तो इसी के बैटर से चिपकाएंगे ताकि वो अच्छी तरीके से चिपक जाए। अब इसे हम एक पैन में अच्छे तरीके से सेक लेते हैं। गैस की फ्लेम को ज़्यादा हाई ना करें, मीडियम फ्लेम पे रखते हुए सेकेंगे। ये देखिए इसकी लेयर्स निकलने लगी हैं, हल्का फुल्का ही सेका है, ज़्यादा इसको कुक कुक नहीं करना है, थोड़ा सा ही पकाना है। ये देखिए इसकी लेयर्स निकल गई। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सारी रोटियों को सेक लेंगे। ये देखिए मैंने सारी रोटियों को सेक के रख लिया है। इसमें मैंने अमूल का चीज़ यूज़ किया है, ये आपको नॉर्मल किसी भी शॉप पे मिल जाएगी। अब हम इस पराठे के ऊपर थोड़ा सा चिली सॉस लगाएंगे और ऊपर से थोड़ी सी maggi डालेंगे। maggi डालने के बाद ऊपर से एक चीज़ की स्लाइस डाल देंगे। अब इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए रोल करेंगे। इस पर थोड़ा सा जो डो हमने तैयार किया है मिक्सचर आटे का, उसको लगा करके फिर इसको चिपका देंगे। इस तरीके से आराम से चिपका दें इसको, ताकि जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये निकले नहीं और आराम से चिपक के सिक जाएगा। दोनों साइड से लगाने के बाद इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए दबा लेंगे। ये देखिए अच्छे तरीके से हो गया। इसी तरीके से हम सबको बना लेंगे। अब मैंने गैस पे पैन को रखा है और ये मैंने देसी घी का यूज़ किया है। हमें बच्चों को भी खिलाना है तो इसलिए आटे और देसी घी में ही बना रहे हैं ताकि बच्चों के लिए हेल्दी भी रहे और उनकी फेवरेट maggi तो है ही, उन्हें बहुत पसंद आएगा।
इसे उलट पलट करके अच्छे तरीके से सेक लेंगे। देखिए कलर भी ब्राउन हो गया है, अब ये बनकर तैयार है। अब हम इसी सेम बैटर से ही एक रोल भी बनाएंगे। Maggie Roll भी बन जाता है इसी सेम बैटर से ही। तो इस तरीके से पराठे में मैंने ये चिली सॉस डाला है और थोड़ी सी मेयोनीज डाल दी। इसे भी अच्छे तरीके से स्प्रेड करने के बाद ये थोड़ी सी maggi और ऊपर से हम थोड़ा सा प्याज और जो भी आपको वेजिटेबल कैप्सिकम और टमाटर जो आपको अच्छा लगे आप वो सब डाल सकते हैं। इसमें मैंने प्याज डाला है, कैप्सिकम वगैरह ऑलरेडी मैंने maggi में डाली हुई थी तो ऊपर से नहीं डाला है, सिर्फ ओनली प्याज डाला है। ये देखिए हमारा Maggie Roll भी बन करके रेडी है। ये हमारे maggi cheese pocket बन करके बिल्कुल रेडी है। खाने में बहुत ही tasty, टिफ़िन में बच्चों के दीजिए, शाम के स्नैक्स में खाइए, बहुत ही अच्छा है। इसे तोड़ करके भी देख सकते हैं, ये देखिए अंदर से कितना सॉफ्ट है और चीज़ चीज़ का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you.